Hello guys, welcome to EDUANKURAN. मैं हूं आपका दोस्त अश्विनी कुमार। आज का वीडियो झारखंड की नदियों से संबंधित एमसीक्यूज का सेट थ्री है, तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। मोर या मयूराक्षी नदी का उद्गम स्थल है। ऑप्शंस हैं सरैयाहाट दुमका, त्यूड़ पहाड़ी देवघर, मुंगेर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा त्यूड़ पहाड़ी देवघर। आइए इसके कुछ डिटेल्स को देखते हैं। मोर या मयूराक्षी नदी है, इसका उद्गम त्रिकुट पहाड़ी देवघर से होता है और इसका अपवाह क्षेत्र झारखंड और पश्चिम बंगाल दो राज्यों से होकर ये नदी बहती है, झारखंड से और पश्चिम बंगाल से। इसका मुहाना कहाँ है? इसका मुहाना हुगली नदी है। इस नदी की लंबाई कितनी है? 250 किलोमीटर। इसकी सहायक नदियाँ कौन कौन सी हैं? तो टिपरा, कुसरो, भामरी, दौना, धोवई इसकी सहायक नदियाँ हैं। इस नदी पर एक बांध भी बना हुआ है जिसका नाम मसानजोर बांध है, जो कि दुमका जिले में, ये जो बांध है वो दुमका जिले में। आइए इसके कुछ विजुअल्स को देखते हैं। यह है झारखंड का मैप। यहाँ पर आप देख रहे हैं हुगली नदी और ये जो है मयूराक्षी नदी है जो देवघर के देवघर से निकलते हुए दुमका होते हुए हुगली नदी में, पश्चिम बंगाल की हुगली नदी में जाकर मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मयूराक्षी नदी प्रारंभिक अवस्था में किस नाम से जानी जाती है? आपके ऑप्शंस हैं मोराम्बी, टिपरा, मोतिहारी या फिर भामरी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मोतिहारी। नेक्स्ट क्वेश्चन, टिपरा, भामरी, धोवई, सिंध, दौना, मुनबिल तथा पुसरो किसकी सहायक नदियां हैं? ऑप्शंस हैं मयूराक्षी, बी अजय, सी ब्राह्मणी या डी स्वर्णरेखा नदी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मयूराक्षी नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुमानी नदी कहाँ से निकलती है? आपके ऑप्शंस हैं अमरकंटक की पहाड़ी, राजमहल की पहाड़ी, सी पारसनाथ की पहाड़ी या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राजमहल की पहाड़ी। आइए इसके कुछ डिटेल्स को देखते हैं। गुमानी नदी का जो उद्गम है वो राजमहल की पहाड़ी से होता है जो कि गोड्डा में है। ठीक है, राजमहल की पहाड़ी के बारे में ऐसा नहीं है कि राजमहल की पहाड़ी सिर्फ साहेबगंज जिले में है, उसका कुछ विस्तार गोड्डा जिले में भी है। तो राजमहल की पहाड़ी गोड्डा से गुमानी नदी का उद्गम होता है। इसका अपवाह क्षेत्र है गोड्डा, साहिबगंज, पाकुड़ और इसका मुहाना जो है, इसका मुहाना है हुगली नदी। इसकी लंबाई कितनी है? तो इसकी लंबाई है 250 किलोमीटर। सहायक नदी है, उसका नाम है मेरेल, जो कि साहेबगंज के बरहैत में मिलती है। ठीक है, ये थे गुमानी नदी के डिटेल्स, इसके कुछ विजुअल्स। ये है झारखंड का मैप, आप यहाँ पे देख रहे हैं गोड्डा, ये देख रहे हैं आप हुगली नदी, और ये जो नदी है ये गुमानी नदी है जो गोड्डा से निकलकर हुगली नदी में जाकर मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुमानी नदी की सहायक नदी है। आपके ऑप्शंस हैं पुसरो, कोनार, मेरेल या बोकारो। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरेल।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्राह्मणी नदी कहाँ से निकलती है? आपके ऑप्शंस हैं दुधवा पहाड़ी दुमका, त्रिकुट पहाड़ी देवघर, या फिर सी पारसनाथ की पहाड़ी गिरिडीह, या डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दुधवा पहाड़ी दुमका। आइए इसके कुछ डिटेल्स को देखते हैं। ब्राह्मणी नदी है, उसका उद्गम स्थल है दुधवा पहाड़ी दुमका। ये दुमका के दुधवा पहाड़ी से निकलती है। इसका अपवाह क्षेत्र दुमका है और इसका मुहाना जो है नालहती रेलवे स्टेशन के पास गंगा नदी में जाकर मिल जाती है। ठीक है, इसके कुछ विजुअल्स। यह है झारखंड का मैप, यहाँ पर आप देख रहे हैं दुमका, ये जो है वो हुगली नदी है और यहाँ से दुमका से निकलती हुई ये ब्राह्मणी नदी हुगली नदी में जाकर मिल जाती है। नेक्स्ट, गुमरो तथा एरो किसकी सहायक नदियां हैं? आपके ऑप्शंस हैं मयूराक्षी, बी ब्राह्मणी, सी अजय नदी या डी शंख नदी। तो इसका करेक्ट जवाब हो जाएगा ब्राह्मणी नदी। नेक्स्ट, बांसलोई नदी का उद्गम स्थल क्या है? ऑप्शन है त्रिकुट पहाड़ी देवघर, बांस पहाड़ गोड्डा, सी पारसनाथ की पहाड़ी गिरिडीह या पद्मा हजारीबाग। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बांस पहाड़ गोड्डा। आइए इसके कुछ डिटेल्स को देखते हैं। बांसलोई नदी जो है उसका उद्गम बांस पहाड़ी गोड्डा से होता है और इसका अपवाह क्षेत्र है गोड्डा और साहेबगंज। गोड्डा तथा साहेबगंज से होते हुए ये गंगा नदी में जाकर मिल जाती है। इसके विजुअल्स, यहाँ पर झारखंड का मैप, यहाँ पर आप देख रहे हैं गंगा नदी बह रही है जिसको हुगली नदी भी कहा जाता है। गोड्डा से बांसलोई नदी निकलती है, गोड्डा तथा साहेबगंज से होते हुए ये हुगली नदी में जाकर मिल जाती है। नेक्स्ट, फल्गु नदी का उद्गम स्थल क्या है? आपके ऑप्शंस हैं त्रिकुट पहाड़ देवघर, छोटा नागपुर का पठार, सी पारसनाथ गिरिडीह या डी पद्मा हजारीबाग। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा छोटा नागपुर का पठार। ये इसके कुछ डिटेल्स को देखते हैं। फल्गु नदी का जो उद्गम है वो छोटा नागपुर के पठार के उत्तरी भाग से निकलती है और इसका जो मुहाना है उसका मुहाना कहाँ है? तो इसका मुहाना हो जाता है आपका गंगा नदी। इसे निरंजना भी कहते हैं और बोध गया के समीप मोहना नदी से मिलकर यह विशाल रूप धारण करती है। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि भगवान विष्णु का विष्णुपाद मंदिर इसके किनारे स्थित है। हिंदू धर्मावलंबी या अन्य धर्म के लोग फल्गु नदी में ही पिंडदान करने के लिए जाते हैं, तो फल्गु नदी एक इंपॉर्टेंट नदी है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन, लीलाजन या निरंजन किस नदी की मुख्य धारा का नाम है? आपके ऑप्शन हैं दामोदर, ब्राह्मणी, फल्गु या सकरी। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फल्गु, फल्गु नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सकरी नदी कहाँ से निकलती है? ऑप्शन है त्रिकुट पहाड़ी, छोटा नागपुर का पठार, अमरकंटक या फिर बांस पहाड़ी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा छोटा नागपुर का पठार।
आइए इसके कुछ डिटेल्स को देखते हैं। सकरी नदी जो है वो छोटा नागपुर के पठार से निकलती है और इसका अपवाह क्षेत्र क्या है? हजारीबाग, पटना, गया और मुंगेर। अच्छा, इसका मुहाना क्या है? तो इसका मुहाना है गंगा नदी। रामायण में इस नदी को सुमागधी के नाम से पुकारा जाता था। ठीक है, तो ये एक इसके कुछ डिटेल्स हैं। आइए इसके कुछ विजुअल्स को देखते हैं। ये झारखंड का मैप है, यहाँ पर आप देख रहे हैं सकरी नदी जो कि हजारीबाग से निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस नदी में को रामायण में सुमागधी कहा गया है? फल्गु, दामोदर, अजय या फिर सकरी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सकरी। सकरी को ही रामायण में सुमागधी कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चानन पंचानन नदी कहाँ से निकलती है? आपके ऑप्शंस हैं छोटा नागपुर का पठार, मुंगेर, अमरकंटक या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा छोटा नागपुर का पठार। आइए इसके कुछ डिटेल्स को देख लेते हैं। चानन या पंचानन नदी का उद्गम जो होता है वो छोटा नागपुर के पठार से होता है और पांच जलधाराओं के मेल से ये बनता है, इसीलिए इसे पंचानन नदी कहा जाता है। इसका मुहाना कहाँ है? तो इसका मुहाना है सकरी नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अजय नदी कहाँ से निकलती है? ऑप्शंस हैं मुंगेर बिहार, रांची झारखंड, आसनसोल पश्चिम बंगाल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मुंगेर बिहार। आइए इसके कुछ डिटेल्स को देखते हैं। अजय नदी का जो उद्गम है वो मुंगेर से होता है। पहले ये मुंगेर था, लेकिन अभी मुंगेर से ही कटकर एक जमुई डिस्ट्रिक्ट बना है। तो अजय नदी का उद्गम अभी के समय पे जमुई से होता है। ठीक है, तो बिहार के जमुई से निकलकर झारखंड में यह देवघर जिले में प्रवेश करती है। ठीक है, इसकी सहायक नदियां पथरो और जयंती है। इसका अपवाह क्षेत्र है देवघर, जामताड़ा और दुमका। झारखंड में इसका जो भी अपवाह क्षेत्र है वो है देवघर, जामताड़ा और दुमका। जामताड़ा जिला इसी नदी के किनारे अवस्थित अवस्थित है। ठीक है, तो क्वेश्चन में ये पूछा जा सकता है कि जामताड़ा जिला जिस किस नदी के किनारे अवस्थित है, तो इसका आंसर हो जाएगा अजय नदी। अच्छा, यह नदी कुसबेदिया देवघर के पास है, कुसबेदिया से अफजलपुर दुमका तक प्रवाहित होती है और अजय बैराज जो है उसी नदी पर देवघर जिले में बना हुआ है और इसका मुहाना जो है वो भागीरथी नदी है। तो ये थे इसके डिटेल्स। पथरो एवं जयंती किसकी सहायक नदी है? ऑप्शंस हैं ब्राह्मणी, टंक, अजय या सकरी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अजय नदी। गंगा नदी झारखंड के किस जिले से होकर गुजरती है? आपके ऑप्शंस हैं दुमका, जामताड़ा, साहिबगंज या फिर गोड्डा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा साहिबगंज। गंगा नदी जो है वो झारखंड के साहिबगंज जिले से होकर प्रवाहित होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, कन्हर नदी कहाँ से निकलती है? ऑप्शन है दुमका, जामताड़ा, जशपुर या फिर गोड्डा। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जशपुर।
ठीक है, आइए इसके कुछ डिटेल्स को देखते हैं। कन्हर नदी जो है इसका उद्गम जो होता है वो गिड्डी डोडा, खुडिया पहाड़ के गिड्डी डोडा जगह से होता है, जसपुर छत्तीसगढ़ से। छत्तीसगढ़ राज्य के जसपुर से, जसपुर में खुदिया पहाड़ के गिड्डा डोडा नामक स्थल से इसका उद्गम होता है। इसका मुहाना क्या है तो सोन नदी है। इसका अपवाह क्षेत्र है, तीन राज्यों से होकर ये बहती है, छत्तीसगढ़, झारखंड और उत्तर प्रदेश। झारखंड के गढ़वा जिले में प्रवेश करती है और पलामू जिले से बहती हुई उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में सोन नदी से मिल जाती है। तो ये थे कन्हर नदी के डिटेल्स। यह झारखंड का मैप, यहाँ पर आप देख रहे हैं छत्तीसगढ़ से होते हुए कन्हर नदी निकलती है जो झारखंड के गढ़वा और पलामू जिले को टच करते हुए ये सोन नदी में जाकर यूपी में, यूपी के सोनभद्र में जाकर सोन नदी में मिल जाती है। तो ये थे कन्हर नदी के डिटेल्स। झारखंड की नदियों से संबंधित जितने भी एमसीक्यूज बन सकते थे मैंने आपके सामने रखने की कोशिश की है। झारखंड में जितने भी तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस होते हैं और अगर उसमें नदियों से संबंधित कोई भी प्रश्न पूछा जाएगा तो इन्हीं में से पूछा जाएगा। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे समाप्त करता हूं। अगर आप वीडियो को पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और EDUANKURAN चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप सभी अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।